रीवा में कुल्हाड़ी से काटकर की गई हत्या जैसे जघन्य अपराध मामले में कोर्ट से आरोपी को मिली जमानत पर अधिवक्ता सहित पीड़ित पक्ष ने पुलिस पर लापरवाही का बड़ा आरोप लगाया है।
सर इसमें तो सबसे मुख्य रूप है तो पुलिस की कार्रवाई। पुलिस अपनी कार्रवाई समय से नहीं करी और उसको नब्बे दिन से ज़्यादा होने पे चालान पेश किया गया, उसके बाद उसको डिफॉल्ट बेल मिल चुकी है, जिस वजह से वो बाहर है जेल के। और इसकी हमने पहले भी सूचना एस पी सर के पास भी और आई जी सर के पास भी की थी, इसका आवेदन किया था हमने। और इसके मतलब परिवार हमारे कुछ रिलेशन हैं, उनके थ्रू भी लगते हैं और हमारे से भी लगते हैं। उससे हमको ये पता चला कि मतलब इनका मतलब पुलिस का बहुत मेल जोल है, इनका मतलब अमाउंट भी चला, पैसा भी चला है। तो इसी वजह से पुलिस की लीपापोती की वजह से ऐसा हुआ है। जो इस जघन्य अपराध को करने के बाद भी, हमारी एक ही बहन थी, उसकी हत्या करने के बाद भी वो बाहर है आज।
कुछ चार खान थाना का मामला भी आप लोग लेके पुलिस थाने पहुंचे थे हत्या के पहले, उसमें क्या हुआ?
जी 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 उसमें सर महिला थाना में हमने बहन जब हमारी जीवित थी तभी उसने आवेदन एक लगाया था ऐसा ऐसा, लेकिन उसके बाद पंद्रह तारीख की जब बात है वो आया चौदह तारीख को, पंद्रह तारीख का हमारी भांजी का बर्थडे था, वो लेके गया, बोला कि हम सोलह को शाम को पहुंचा देंगे, लेकिन फिर भी उसके बाद भी नहीं पहुंचाने पर मैडम के पास हम अठारह तारीख को गए हैं,
ये कौन से वर्ष की बात है? कौन सा?
इसी का हम्म इसी सन का, ये चौदह चौदह जुलाई की बात है, घटना से दो दो तीन दिन पहले, छह सात दिन पहले की बात है। तो चौदह तारीख को वो लेके गया, सोलह तारीख को नहीं पहुंचाया। तो हमारी बहन डेली बात करने के लिए फोन भी लगाती थी, वो फोन भी नहीं उठाता था, ना ही बात करवाता था। उसके बाद आगे चल के जब धीरे धीरे बहन ज़्यादा जिद करने लगी, हमने महिला थाने में आए, मैडम से बात की, तो मैडम ने हमें भी बुलाया था, सामने वाले उधर के मतलब भांजी के पिताजी को भी बुलाया था, सुनील कुमार पटेल को भी। वो आए यहाँ, मैडम ने हमको बोला कि जैसे वो ले गया है अपनी बच्ची, आप भी जाकर अपनी बच्ची ले आइए, उसमें अभी दोनों का समान अधिकार है। हम उसके बाद इक्कीस तारीख को बहन जिद करने लगी सुबह ही कि हमको बस में बैठा दो, हम चले जाएंगे। तो सुबह हम लोग नहीं जाने दिए, हम लोग दोपहर में उसको लेके गए, करीब दो बजे के आसपास हम लोग निकले, ढाई बजे के आसपास हम लोग घर के पास पहुंच गए थे। जैसा कि उसके कहे अनुसार वो जिस दिन चौदह तारीख को आया था तो उसने हमसे ये चीज़ डायरेक्ट बोला कि हमारे घर में माँ बाप और भाई हमारे घर नहीं आएंगे बिल्कुल भी। तो मैं अपनी वाइफ को लेके गया था, अंजलि पटेल, जो कि मेन वहाँ की गवाह थी। हम लोग मैं, पापा और मेरा एक दोस्त था आनंद विश्वकर्मा, हम लोग रोड पे ही खड़े थे, रोड से काफ़ी दूर थे, उनके घर से काफ़ी दूरी पे थे।
हमारी बहन और हमारी पत्नी घर के पास गई, वहाँ बच्ची को लेने के लिए जो भी बातें चीतें हुई, उनके परिवार के सब सास ससुर जेठ जेठानी जीजा बहन सब वहीं पे उपस्थित थे। उनकी मौजूदगी में ये चीज हुआ है और उनके घर वालों ने पूरा समर्थन किया, पूरा सहयोग किया है इस हत्या में।
आरोप है कि हत्या के अपराध में तय समयावधि में पुलिस ने चार्जशीट नहीं पेश की, जिसके चलते आरोपी को इसका लाभ मिला और इसे जमानत मिल गई। वहीं आरोपी को जमानत मिलने के ठीक दूसरे ही दिन पुलिस द्वारा मामले की चार्जशीट भी पेश कर दी गई। हालांकि इस मामले को लेकर पुलिस की चूक कहें या कलम का खेल, यह तो पुलिस ही बता सकती है, लेकिन इस मामले में पीड़ित पक्ष की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता सहित पीड़ित पक्ष ने पुलिस पर आरोपी पक्ष को लाभ पहुंचाने का आरोप लगाया है। दरअसल यह मामला जिले के मनगवा का है, जहां पति द्वारा कुल्हाड़ी से काटकर पत्नी की नृशंस हत्या कर दी गई थी। अधिवक्ता शशांक सिंह ने बताया कि पुलिस ने इस मामले में मृतका के पति सहित सास और ससुर को आरोपी बनाया था, जिसमें दो आरोपी पति और ससुर को दूसरे ही दिन गिरफ्तार किया जाकर जेल दाखिल कर दिया गया, जबकि सास को फरार बताया गया। अधिवक्ता के मुताबिक कानून के तहत पुलिस को हत्या के इस मामले की चार्जशीट नब्बे दिनों के भीतर कोर्ट में पेश करना अनिवार्य होता है, लेकिन पुलिस ने ऐसा नहीं किया और इसका लाभ आरोपी गण को मिला और उन्हें कोर्ट से जमानत मिल गई। आरोप है कि पुलिस ने जानबूझकर चार्जशीट पेश करने में लापरवाही बरती और आरोपी पक्ष को लाभ पहुंचाने का काम किया गया। पुलिस चूंकि आरोपी की जमानत मिलने के दूसरे ही दिन चार्जशीट पेश कर दी है, जिससे जाहिर होता है कि पुलिस ने कहीं न कहीं आरोपी पक्ष को लाभ पहुंचाने का काम किया है। फिलहाल अधिवक्ता ने संबंधित पुलिस और जांच अधिकारी के विरुद्ध जांच कर कार्रवाई करने की मांग की है।
जी वकील साहब, ये बताइए कि एक मतलब जघन्य हत्या होती है जिस पर तो आप रहे थे, ऐसी क्या चूक हुई कि आज वो आरोपी बाहर घूम रहा है जेल के बाहर?
जी। देखिए, हत्या दिनांक इक्कीस सात दो हज़ार चौबीस की है। उसी दिन अरेस्ट हो गया था पुलिस द्वारा। बाईस सात को इनको पेश किया गया और उसी दिन इनको सेंट्रल जेल भेज दिया गया था। अच्छा, लॉ ये कहता है कि धारा एक सौ सत्तासी जो बी एन एस की है, नब्बे दिन के भीतर पुलिस को चार्जशीट सबमिट करनी होती है न्यायालय के समक्ष। अच्छा, इसमें नब्बे दिन पूरे हो रहे थे बीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को, और पुलिस द्वारा इसमें इतनी बड़ी चूक, या चूक के अलावा आप ये कह सकते हैं जानबूझ के उस चार्जशीट को दबाए रखा गया, सिर्फ और सिर्फ इस नीयत से कि आरोपी को बेल मिल सके। अच्छा, नब्बे दिन के अंदर जब चार्जशीट या चालान पेश नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट और वैसे भी B N S B N S S के अंदर ये एक प्रावधान है कि उसको डिफ़ॉल्ट बेल मिलना चाहिए as a matter of right. तो उसने इक्कीस तारीख को, इक्कीस अक्टूबर को दो हज़ार चौबीस को उसने डिफ़ॉल्ट बेल के लिए एक आवेदन दिया और बाईस तारीख को उसको डिफ़ॉल्ट बेल मिली। अच्छा, डिफ़ॉल्ट बेल मिलने के तुरंत बाद ही पुलिस द्वारा एक चार्जशीट मतलब सबमिट कर दी गई कोर्ट में और इस पूरे घटनाक्रम में पुलिस द्वारा जानबूझ के ये पूरा कोताही की गई, क्योंकि जुलाई के महीने में ही पूरी कार्रवाई कंप्लीट कर ली गई थी। सितंबर के महीने में इनके द्वारा जिस कुल्हाड़ी से हत्या की गई थी और बाकी जो वेपन्स थे उनको एफ एस एल के लिए भेज दिया गया था। इसमें कोई और औचित्य नहीं था कि इसमें चार्जशीट डिले की जाए और इनके द्वारा जानबूझ के एक आरोपी को पकड़ा नहीं गया था। इसमें एक आरोपी उनकी जो सास थी मृतिका की, उनको जानबूझ के नहीं पकड़ा गया था, वो जबकि घर पे ही थी। और ससुर और जो उनके जेठ थे उनको अगस्त चौदह अगस्त को इनके द्वारा कुछ धाराएं इसमें एक्स्ट्रा लगाई गई थी और उसके अंतर्गत फिर गिरफ्तार किया गया था। और इक्कीस अक्टूबर को पुलिस द्वारा बाद में इस पूरे घटनाक्रम में अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए एक आवेदन पेश किया गया एस पी साहब के समक्ष कि इसमें वो फरार चल रही हैं और उनका फरारी के लिए उनके ऊपर इनाम घोषित किया गया, जो कि सिर्फ और सिर्फ लीपापोती करने के उद्देश्य से किया गया। अच्छा, इसमें इनके द्वारा जो फरियादी हैं इनके द्वारा सूचना ये भी मिली है कि वहाँ पे पुलिस अधिकारियों को और बाकी लोगों को कुछ आर्थिक आ, मतलब समझौते भी किए गए हैं और उसके अंतर्गत मनुआ थाना है इसमें। और इतना बड़ा फॉल्ट इनके कारण, मतलब इतना जघन्य हत्या में जो इस तरीके से इस ब्रूटैलिटी के साथ की गई थी उसको बेल मिल गया है। और अगर इस तरीके से पुलिस ने कार्रवाई जारी रखी तो हमने वैसे भी देख रखा है कि हमारे जिले में आज क्या कुछ चल रहा है पुलिस व्यवस्था के कारण, आ, मतलब इतना ज़्यादा अपराध बढ़ा हुआ है। और यही कारण है कि आप नब्बे दिन तक जानबूझ की चार्जशीट नहीं पेश कर रहे हैं, आप सो रहे हैं या आप जानबूझ के कर रहे हैं और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है।
ये बताइए, यदि तीन महीने में डायरी पेश नहीं की जाती है तो नहीं होती, इसके लिए क्या प्रोसीजर है, आवेदन देना चाहिए?
इनको अगर ये बताएं कोई विशेष कारण है जिसके कारण कि इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो सकी है और वो आवेदन इनको जो मजिस्ट्रेट हैं या कोर्ट के समक्ष इनको देना पड़ेगा। कोर्ट के द्वारा जब उचित पाया जाएगा कि हाँ इसमें एक उचित कारण है जिस कारण से इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो सकी है, तब उसको इनको एक एडिशनल चार्जशीट पेश करने का हमेशा प्रावधान रहता है। लेकिन इस केस में ना तो इनके द्वारा कोई भी किसी भी प्रकार का आवेदन कोर्ट के समक्ष पेश किया गया इनको एडिशनल कोई विवेचना करनी है, ना ही किसी प्रकार की विवेचना इसमें शेष है। सिर्फ इनके द्वारा ये बताया गया कि इसमें एक आरोपी गिरफ्तार नहीं है, तो वो कोई कारण ही नहीं हुआ। और
मृतिका कौन थी, मृतिका क्या नाम था?
मृतिका इसमें प्रिया पटेल हैं, प्रिया पटेल के हस्बैंड है सुनील पटेल, जिनके द्वारा ये हत्या की गई है।
ये अभी कहाँ है सुनील पटेल?
जमानत मिलने के बाद क्या अभी
जमानत मिलने के बाद इनका कोई पता नहीं है। और देखिए, जो मतलब फरियादी है और उनकी फैमिली के ऊपर वैसे ही पहले से खतरा है कि उस दिन ही वो जब हत्या कर रहा था उस दौरान ही उसने इन सबको धमकाया था कि तुम्हारा पूरा खानदान मैं खत्म कर दूंगा। और इस ब्रुटैलिटी के साथ हत्या करने के बाद अगर नब्बे नब्बे दिन में इस तरीके से आरोपियों को छुड़वाते रहे पुलिस, तो फिर तो क्या और व्यवस्था होगी, कानून उसका भगवान ही मतलब मालिक है।
क्या नाम है?
शशांक सौरभ सिंह जी, मैं अधिवक्ता हूँ।
आप अधिवक्ता हैं।